iOS 17.1.1 review after use. दोस्तों यहाँ पे मेरे आईफोन 11 प्रो मैक्स में एक बग देखने को मिल रहा है कि जैसे ही मैं कोई फ़ोटो को क्लिक करता हूँ रिसेंटली, देन मैं यहाँ पे जाता हूँ फ़ोटोज़ के सेक्शन में, यहाँ पे जो फ़ोटो है जो मैंने रिसेंट क्लिक की है, बल्कि ये फ़ोटोज़ को जो है कुछ सेपरेट तरीके से शो करता है। इवन ये फ़ोटो जो मैंने रिसेंट क्लिक की है वो नहीं है। तो अभी यहाँ पे हम रिव्यू करने वाले हैं इसको। मैंने five to six I think seven days almost हो चुका है इस अपडेट को यूज़ किए हुए। एंड इस अपडेट को करने के बाद मुझे जो बग्स देखने को मिले हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, प्लस इंप्रूवमेंट क्या है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, राइट। तो फिलहाल जैसा कि मैंने इस अपडेट को अपने दो आईफोन्स के ऊपर इंस्टॉल किया था, वन है आईफोन 11 प्रो मैक्स, सेकंड है 14 प्रो मैक्स, ठीक है। तो जैसा कि आप सभी यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं, स्टेबल अपडेट हमने इंस्टॉल किया हुआ है 17.1.1। एंड uh, मैं सबसे पहले जाऊंगा आपको एक बग के बारे में बताना चाहूँगा जो कि मुझे इस आईफोन के ऊपर देखने को मिल रहा है। एंड प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं क्या सेम इशू आपको भी आ रहा है या फिर नहीं। तो जैसे कि मैंने इस कैमरा एप्लीकेशन को ओपन किया, राइट। तो जैसे मैंने यहाँ पे फोटो को क्लिक किया, ठीक है, एक फिर से क्लिक कर देता हूँ, ये देखो। एंड अब मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा ना, ये देखो ये फोटो कोई और ही ओपन हो जाती है, राइट। तो मुझे ये चीज़ नहीं समझ आ रही है क्यों आ रही है, मेरे 14 प्रो मैक्स के ऊपर ये चीज़ नहीं आ रही। जैसे कि मैंने दोबारा से देखो यहाँ पे इस तरीके से बैक करता हूँ एंड कैमरा एप्लीकेशन को ओपन किया एंड यहाँ पे फोटोज़ पे जाके नॉर्मल फोटो क्लिक कर रहा हूँ, इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो ये कुछ और ही ओपन हो जा रही है। पहला बग मुझे ये देखने को मिला है। एंड वहीं अगर बात करें इंप्रूवमेंट के बारे में तो वो भी मैं आपको शो कर देता हूँ। एंड सेटिंग्स के ऊपर जाते हैं, बैटरी के ऊपर जाते हैं and almost I think seven days हो चुके हैं इस अपडेट को रोल आउट हुए एंड तब से हमने इसको इंस्टॉल कर लिया था। तो सबसे पहले आप चेकआउट करो, लास्ट चार्ज टू हंड्रेड परसेंट तक हमने इसको चार्ज किया था ट्यूसडे, यानी कि कल के दिन दो बज के बीस इक्कीस मिनट तक जो है हमने यहाँ पे ढाई बजे के तकरीबन जो इसको हमने फुली हंड्रेड परसेंट चार्ज किया था कल के दिन, ट्यूसडे देख लो आप, ठीक है। एंड अभी जो है ऑलमोस्ट यहाँ पे आज हो चुकी है एंड आज हो चुकी है यहाँ पे पंद्रह नवंबर। तो देखो यहाँ पे जो है ऑलमोस्ट एक दिन से भी ज़्यादा मैंने निकाल दिया इसको। तो यहाँ पे अगर स्क्रीन ऑन टाइम की बात करें तो यहाँ पे सिक्स आवर फाइव मिनट का जो स्क्रीन ऑन टाइम है, जिसमें मैंने ये सारी एप्लीकेशंस को यूज़ किया है, व्हाट्सएप, यूट्यूब, कैमरास। तो अगर बात करें दोस्तों बैटरी लेवल क्या आ चुका है मेरा, तो यहाँ पे जो है थर्टी फोर परसेंट पे आकर मेरा आईफोन रुक चुका है। रुका नहीं मतलब अभी भी ड्रेन हो रहा है, बट ऑलमोस्ट कहेंगे मेरे को ना इसमें एक इंप्रूवमेंट नज़र आ रही है। अब मुझे ये नहीं पता कि आपके आईफोन के ऊपर यही सेम डेटा है फिर नहीं। ये जो आईफोन में मैंने अपडेट किया ना तब तब से मेरे आईफोन में जो बैटरी है ना वो काफ़ी कम ड्रेन होती है। अब देखो ये यूसेज के ऊपर भी डिपेंड करता है, मे बी मैं जो है यहाँ पे गेमिंग ज़्यादा नहीं करता हूँ। देख लो मेरे आईफोन के ऊपर कोई भी गेम्स अवेलेबल नहीं है, मोस्टली मैं जो है एंड्रॉयड फ़ोन में ही गेम को प्ले कर लेता हूँ। वैसे मैं ज़्यादा खेलता नहीं हूँ तो मेरे अपने आईफोन में यहाँ पे गेम्स वगैरह नहीं डाली है। तो डेट्स अगर नॉर्मली आप जैसे व्हाट्सअप, यूट्यूब यूज़ करेंगे तो आपकी जो आईफोन की बैटरी है वो इतनी ज़्यादा ओवर ड्रेन नहीं होगी। मुझे पिछले वाले अपडेट में कुछ बैटरी ड्रेन दिखी थी, बट जब से मैंने इस अपडेट को डाउनलोड एंड इंस्टॉल किया तब से मुझे लग रहा है कि भाई मेरे आईफोन की जो बैटरी है वो इतनी ज़्यादा ड्रेन नहीं हो रही है। तो मैं तो कहूँगा भाई यहाँ पे काफ़ी सही मुझे यहाँ पे जो है इसका जो इंप्रूवमेंट है दिख रही है कि भाई यहाँ पे मैंने कल के दिन चार्ज किया था ढाई बजे के तकरीबन यहाँ पे चौबीस घंटे से भी ज़्यादा समय हो चुका है, बट फिर भी मेरा आईफोन अभी शट डाउन नहीं हुआ है। बट अभी इतनी भी ज़्यादा लो भी बैटरी नहीं हुई कि शट डाउन हो जाए। चौंतीस परसेंट पे अभी जो है बैटरी है, तो अभी आई थिंक आप एक से दो घंटे और अच्छे से चल जाएगा। तो मैं तो कहूँगा भाई बैटरी के मामले में ये अपडेट बिल्कुल ही बिंदास है। नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों, यदि आपके पास आईफोन थर्टीन है तो इस बार तो मुझे लग रहा है यार इस अपडेट में ना ग्रीन स्क्रीन का इशू तो नहीं आया। तो यदि आपके पास एक आईफोन थर्टीन है तो आप इस अपडेट को कर सकते हैं। बट देखो यार यहाँ पे ये ग्रीन स्क्रीन वाला इशू अगर आपकी जो आईफोन की वारंटी है जा चुकी है तो आप मत ही करेंगे, क्योंकि यार आईफोन थर्टीन में कुछ इस तरीके की डिस्प्ले है कि वहाँ पे इशू आ रहा है ग्रीन स्क्रीन का। तो फिलहाल अभी जो ये अपडेट इसमें इतना ज़्यादा नहीं आया है, बट पिछले अपडेट्स में काफ़ी इशू देखने को मिला कि कि जो आईफोन की स्क्रीन थी वो यार ग्रीन हो जाती थी, बट फिलहाल ये अपडेट में जो है ग्रीन स्क्रीन का इशू नहीं है। नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों बेंचमार्क भी मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें भी हमें जो है इंप्रूवमेंट ही देखने को मिली थी। आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे छब्बीस अक्टूबर का भी डेटा हमारे पास है जो कि 17.1 है। एंड यहाँ पे आप सभी स्कोर देख सकते हैं, दोनों ही लो हैं, बट इस अपडेट के अंदर बात जो है आपको काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाती है गीक बेंच के अंदर भी। तो ओवरऑल कहूँगा भाई ये अपडेट बहुत ही शानदार लगा मुझे, इतना ज़्यादा और ड्रेन नहीं करता है बैटरी को। एंड हीटिंग तो यार देखो अभी जो है यहाँ पे सर्दियों का टाइम चल रहा है तो अभी जो है आपका आईफोन इतना ज़्यादा जो है हीट तो नहीं करेगा। तो ओवर हीट तो यार हम इस तरीके से मेज़र भी नहीं कर सकते, हीट नहीं हो रहे हैं। एंड नेक्स्ट अगर बात करें बैटरी परसेंट, एंड जहाँ तक मुझे लग रहा है कि यार ये जो है ना इशू आईफोन 11 प्रो मैक्स के ऊपर ही आ रहा है, क्योंकि मैंने इस अपडेट को सेम यही अपडेट को आईफोन 14 प्रो मैक्स के ऊपर भी अपडेट किया है, बट उसमें मुझे कैमरा एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद, क्लिक करने के बाद रीसेट एप्लीकेशन में जो है रीसेंट फोटो पे क्लिक करने के बाद सेम वही फोटो ओपन हो रही, तो मुझे उसमें ये इशू नहीं आ रहा है। तो दैट्स वाई मुझे लग रहा है कि यार ये एक बग है जो कि मैंने आईफोन 11 प्रो मैक्स के ऊपर फेस कर रहा हूँ। बाकी ओवरऑल बिल्कुल ठीक है, बैटरी के मामले में बिल्कुल अपडेट ठीक है, और यहाँ पे कनेक्टिविटी भी बहुत ही सही है, कोई डिस्कनेक्ट या फिर कहने की नेटवर्क प्रॉब्लम भी नहीं आ रही है फिलहाल। तो बाय द वे मैंने आपको जो है 17.2 जो अपडेट है स्टेबल अपडेट, वो मैंने बता ही दिया है कि आपको मिड दिसंबर तक देखने को मिलेगा। दिसंबर के मंथ में वो आपको अपडेट जो है फाइनल वर्जन देखने को मिल जाएगा। तो अभी जो है आई थिंक यहाँ पे काफ़ी टाइम पड़ा हुआ है, नवंबर ही चल रहा है, तो दिसंबर का आप मान के चलो फर्स्ट वीक या फिर सेकंड वीक में जो है आपको iOS 17.2 का स्टेबल अपडेट देखने को मिल जाएगा। तो यदि आप बीटास अपडेट को यूज़ कर रहे हैं तो आप इंस्टॉल कर लें, बट हम यहाँ पे आपको बिल्कुल भी नहीं सजेस्ट करेंगे कि आप बीटास अपडेट को इंस्टॉल करें अपने आईफोन के ऊपर। तो दोस्तों ये है After Use review video जो कि मैंने आपको बता दिया है iOS 17.1.1 के ऊपर। एंड इसी तरीके की वैल्यूएबल वीडियोस पाने के लिए इस iOS world चैनल को सब्सक्राइब कर लो। एंड कुछ प्रॉब्लम आ रही तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में इन्फॉर्म कर सकते हैं। बाय द वे आपके आईफोन में क्या इंप्रूवमेंट एंड क्या कुछ बग्स नजर आ रहे हैं इस अपडेट को करने के बाद, प्लीज़ मुझे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कौन सा आईफोन है वो आप मेंशन कर दें अपनी इशू के बारे में, सो that मुझे ये पता चले कि भाई आपके आईफोन में ये जो है अपडेट करने के बाद इशू पकड़े गए हैं। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। बाकी मैं जो है कल एक वीडियो लाऊंगा जिसमें आपको जो है iOS 17 की अपने आईफोन को फुल 100% चार्ज करूंगा, देन इसको जो है 0% तक डिस्चार्ज करूंगा। चेकआउट करेंगे कि भाई कितने घंटे टिकता है iPhone after charging 100% and then 0% तक इसको लेके जाएंगे, ठीक है। तो यार उस वीडियो को मिस मत करना, बाय द वे कल बना दूंगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you so much guys.